नमस्कार साथियों, बहुत से लोग अक्सर मुझसे पूछते हैं कि बिजनेस की सबसे बड़ी स्ट्रेटेजी क्या है। सर कोई ऐसा रास्ता बताएं जिससे हम लोग सक्सेसफुल हो जाएं। यदि दुनिया में बिजनेस की कोई एक स्ट्रेटेजी है जो किसी भी देश में सफल होगी, किसी भी भाषा में सफल होगी, किसी भी ट्रेड में सफल होगी, तो वो एक स्ट्रेटेजी है, अपने कस्टमर को सेटिस्फाई कीजिए। वो सिंगल स्ट्रेटेजी है, अपने कस्टमर को डिलाइट कीजिए। वो सिंगल स्ट्रेटेजी है कि अपना फायदा देखने के पहले अपने कस्टमर का फायदा देखिए। वो सिंगल स्ट्रेटेजी है कि विन विन सोचिए, ये मत सोचिए कि किसी तरीके से मैं अपने कस्टमर को चीट कर लूं, किसी तरीके से मैं उसको सब स्टैंडर्ड प्रोडक्ट दे दूं, किसी तरीके से मैं उसको काम चला लूं, किसी तरीके से मैं वहां कंप्रोमाइज कर लूं और उसके बाद भी उससे अर्न कर लूं। साथियों, दुनिया में सबसे बड़ी एडवर्टीजमेंट क्या है? आप हजार होर्डिंग लगा लीजिए, आप हजार सिनेमा हॉल में एडवर्टीजमेंट दे लीजिए, आप चाहे जो कर लीजिए, आप टीवी पे चला लीजिए, आप बिलबोर्ड्स लगा लीजिए, आप मैगजीन में छाप दीजिए, ये सब कुछ आप पैसे से कर सकते हैं। किसी शहर में कोई नया शोरूम खुले, कोई नया स्टोर खुले, कोई नया स्टूडियो खुले, कोई नई क्लासेस खुले, कुछ भी हो, वो आके किसी अखबार का फ्रंट पेज बुक कर सकते हैं, उसमें लाइन से सात दिन ऐड दे सकते हैं, पूरे शहर को हिला देंगे वो, पूरे राज्य को हिला देंगे वो। लेकिन क्या उससे बिजनेस बड़ा होगा? गलत। उससे कस्टमर एक बार आएगा आपके यहां और वो एक बार ये देखने आएगा कि जितना बड़ा आपने एडवर्टीजमेंट दिया है उतनी वैल्यू आपके अंदर है कि नहीं। और यदि वो एक बार आया और आपने उसको सेटिस्फाई कर दिया, तब फिर वो एडवर्टीजमेंट रियल सेंस में बिजनेस में कन्वर्ट होगा। और वो एक बार सेटिस्फाई हो गया तो वो जाके दस लोगों को बोलेगा और कहेगा कि यार जो एड में दिखाता है उससे भी ज्यादा इन्होंने दिया। और यदि आपने खूब प्रचार प्रसार किया, खूब पैसा लगा दिया, कस्टमर आपके आया, लेकिन आपने उस प्रमोशन या पब्लिसिटी के जितना काम नहीं किया, आप लिव अप नहीं कर पाए उसके एक्सपेक्टेशन को, तो वो जाके उल्टा दस लोगों को और खराब करेगा, क्योंकि वो कहेगा कि ये हल्ला ज्यादा करते हैं, इनमें दम बिल्कुल नहीं है। एक सिंगल स्ट्रेटेजी बड़ा होने की यह है, अपने कस्टमर को डिलाइट करिए। इतना डिलाइट करिए कि वो जाके दूसरों से कहे कि इनके साथ काम करो।
आज से बहुत साल पहले कस्टमर ओके का युग चलता था। जब कस्टमर आया, आपने उसका काम कर दिया, आप चाहे कोई भी प्रोफेशनल हो, आप कोई भी स्टोर हो, कोई भी किस्म के एंटरप्रेन्योर या बिजनेसमैन हो, कस्टमर घुसा, आपने उसका काम कर दिया, कस्टमर ओके हो गया, उसने ज्यादा की उम्मीद नहीं लगाई, आपने ज्यादा दिया नहीं, मामला खत्म। यह आज से कुछ साल पहले चलता था। तब यहाँ अंदर एयर कंडीशन भी नहीं होते थे, अच्छे फर्नीचर्स भी नहीं होते थे, सब कुछ औसत सेटिंग होती थी। फिर कस्टमर इंपॉर्टेंट होना शुरू हुआ, तो एक कस्टमर ओके की जगह एक नया वर्ड पैदा हुआ। वो नया वर्ड था कस्टमर सेटिस्फाइड। अब कस्टमर को संतुष्ट करने की बात की जाने लगी, थोड़ा सा आउट ऑफ द वे उसका हाल चाल पूछने लगे, उसके साथ ज्यादा मुस्कुराने लगे, उसको वजन देने लगे। लेकिन अब दुनिया और कई कदम आगे आ गई है। अब अगला प्रश्न है, कस्टमर ओके तो ठीक, कस्टमर सेटिस्फाइड भी ठीक, कस्टमर डिलाइटेड फील हुआ कि नहीं? सेटिस्फाइड अब बेंचमार्क नहीं है, अब कस्टमर डिलाइटमेंट बेंचमार्क है। क्योंकि शॉपिंग अब एक नेसेसिटी नहीं है, शॉपिंग अब एक लग्जरी है। शॉपिंग अब एक नेसेसिटी नहीं है, शॉपिंग अब एक टाइम पास है। शॉपिंग अब एक नेसेसिटी नहीं है, शॉपिंग अब एक हैबिट है। पहले इंसान साल में दो बार तीन बार शॉपिंग करता था, अब वो साल में जब चाहे तब शॉपिंग करता है, क्योंकि शॉपिंग अब एक नेसेसिटी नहीं है, शॉपिंग अब एक एक्सपीरियंस है। इसीलिए बड़े-बड़े होटल्स, बड़ी-बड़ी एयरलाइंस में आप देखेंगे वो एक्सपीरियंस वर्ड का प्रयोग करते हैं कि जब वो आपके यहां आए तो गेट से घुसते साथ लास्ट में एग्जिट पॉइंट तक हर पॉइंट पर उनको कैसा एक्सपीरियंस हुआ। यदि आपने ओके करके भेजा आप बाहर हो जाएंगे, यदि आपने सेटिस्फाइड करके भेजा ठीक है, वो कभी आपके यहां आएगा, लेकिन जरा भी बेटर ऑप्शन मिला तो वो स्विच करके जाएगा। आपको उसको डिलाइट करके भेजना होगा, इतना डिलाइट करके भेजना होगा कि वो किसी दूसरी जगह जाने के पहले सोचे, यार मैं अपनी जगह क्यों छोड़ रहा हूं। तो संसार की बिगेस्ट कस्टमर स्ट्रेटजी कुछ है तो अपने ऑर्गेनाइजेशन को कस्टमर सेंट्रिक बनाइए। संसार की बिगेस्ट कस्टमर स्ट्रेटजी कोई है तो कस्टमर के लिए एंड टू एंड अरेंजमेंट ऐसा करिए, कोई भी इंडस्ट्री क्यों ना हो, कि वो डिलाइट होके जाए और वो आपके साथ काम करने के अनुभव को याद रखे। और जब वो उस अनुभव को याद रखेगा ना, तो कभी कोई कंपटीशन भी आएगा तो वो आपको छोड़ के नहीं जाएगा। शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू।